Now we will learn about feathery friends feathery friends मतलब जिनके feather होते हैं मतलब punk होते हैं अब हम उन friends के बारे में पढ़ेंगे जिनके क्या है? punk होते हैं तो सबसे पहली picture बहुत सुन्दर है तो सबसे पहली picture है peacock की peacock मतलब more more हमारा राश्टिय पक्षी है क्यों है इतना सुन्दर? क्योंकि इसके कितने प्यारी क्या है? punk है more के punk बहुत सुन्दर होते हैं the next picture is of swim मतलब hun यह कैसा है? white color का बहुत सुन्दर लिखता है यह भी next picture is of vulture मतलब गिद pigeon pigeon हम किसे कहते हैं? कबूतर को आपको पता है आज से पहले जमाने में जब एक जगा से दूसरी जगा संदेश भेजना हो जा था मतलब कोई message भेजना होता था तो कौन हमारी help करता था? pigeon कहते हैं न कबूतर जा जा the next picture is of eagle जिससे हम chill कहते हैं नेक्स पिच्चर इस आफ ग्रेन c-r-a-n-e crane यह कैसा है? white कलर का है और उसकी neck कैसे कलर की है बच्चों? red कलर की है इन सब की क्या है? punk है इसलिए हम इने pedri friends कहते हैं next picture is of ostrich आपको पता है ostrich bird तो है but it cannot fly यह उड़ नहीं सकता लेकिन यह बहुत तेज भागता है इसकी क्या होती है? बहुत लंबी गर्दन next picture is of crow कावा कैसा होता है? काले रंका और क्या करता है? काव काव next picture is of parrot green color का तोता मैं हरे रंग का तोता हो और parrot को क्या पसंद है? chili, guava खाना बहुत अच्छा लगता है duck बत्त duck कहां रहती है? पानी में रहती है sparrow छोटी सी होती है चिडिया चीची करती चिडिया रानी penguin and the last one is of kingfisher आपको पता है kingfisher की कितनी लंबी बीक होती है बीक मतलब चोमोच देखिए और कैसी होती है? बहुत pointed होती है बहुत नोकिली होती है नाओ ताइम ताइम गिफ सम आंसर और कैसी होती है अच्छा लगता है अपने पंक फैला कर वो नाचता है वो है हमारा पिकॉक प-e-a-c-o-c-k पिकॉक नाओ टाइम पर सम मेमोरी बार्ड्स हाव फैदर्स डेट हेल्प देम फ्लाइ पक्षियों के क्या होते हैं? पंक होते हैं जिनकी मदद से वो क्या करते हैं? फ्लाइ मतलब उड़ते हैं खुले आस्मान में